Hello friends, welcome to my YouTube channel, exercise 3.2 से question number 10 करेंगे Express each of the following numbers as the sum of 3 odd primes यह number जो आपको दे रखे हैं, इनको आपको 3 odd prime के form में दिखाना है यानि इनको sum की form में दिखाना है, 3 number होने चाहिए 3 odd होने चाहिए और prime भी होने चाहिए पहला number देखें, 21 लिखा हुआ है अब यहाँ पर condition यह है, कि आप 3 number दिखाओगे ऐसे sum में 1, 2, 3 और यह prime होने चाहिए और odd prime होने चाहिए तो 2 को छोड़के, बाकि सारे जो prime numbers होते हैं, वो odd होते हैं आप 2 का यहाँ पर use नहीं कर सकते तो मैंने यहाँ पर कुछ prime numbers लिखे हुए हैं, 43 तक तो ऐसे यह prime numbers हैं, इनहीं को आपको use करकरके और 3 number का use करके, इसके sum को 21 के बराबर दिखाना है यह question exactly आपके question number 6 की तरह है बस difference इतना है, 6 question में आपको 2 number के sum करना था यहाँ पर आपको 3 number का करना है चलिए first शुरुआत करते हैं, 21 है अगर मैं सबसे छोटे 3 और 5 prime numbers को ले लेता हूँ जो कि मेरी इस line में आ रहे हैं 2 को तो मैं ले नहीं सकता, क्योंकि 2 एक odd number नहीं है यह even number है तो 3 सही अगर start कर दूँ 3 और 5 को लेता हूँ, तो मैं 8 आ जाएगा तो 8 के बाद 21 बनाने के लिए क्या चाहिए वो मुझे 21 में से minus करके देखना पड़ेगा तो 21 में से मैं 8 minus करता हूँ तो 11 और 8 यह 3 आ गया यहाँ पर 1 बचेगा और यह तो यह 13 आ गया, और 13 एक prime number है दैट मेंस 3, 5 और 13 इन 3 को मैं use कर सकता हूँ तो 3 plus 5 8 हो गया, और 8 में फिर 13 चाहिए तो ऐसे थोड़ा सा आपको इसके अंदर adjustment करना पड़ेगा देखना पड़ेगा अब 31 देखिए 31 के लिए यहाँ भी मैं सबसे पहले इन 2 को start कर लेता हूँ 3 और 5 को, let's suppose 3 और 5 ले लिए मैंने और इनका सम आ गया है 8 अब 31 में 8 तो मुझे पता है तीसरा नमबर चाहिए तो देखता हूँ तीसरा नमबर क्या बन रहा है 11 में से 8 जाएगा तो 3 आएगा यहाँ पे 2 बचेगा 2 में से कुछ नहीं जा रहा तो यहाँ पे 2 बच गया तो 23 आया तो 3 प्लस 5 प्लस 23 अब 53 नमबर है 53 नमबर में अगर 5 और 3 कोई ले लेता हूँ मैं तो 8 हो जाएगा और 8 के बाद तो फिर बहुत बड़ा नमबर चाहिए ट्राइ कर लेते हैं 53 में से माइनस कर लेता हूँ मैं अगर 8 माइनस करता हूँ तो यह 13 हो गया 13 में से 8 गया तो यह आ गया है 5 अब यह तो पीछे ही 5 आ गया तो जिसके पीछे 5 होता है वो तो प्राइम नमबर होता ही नहीं है तो मैं यही पर रुख जाऊँगा तो 3 और 5 से मेरी बात नहीं बनेगी यहाँ पर मैं देखता हूँ कि 13 और 17 अगर मैं ले लेता हूँ 13 और 17 ले लेता हूँ तो इन दोनों का सम 30 बन जाएगा और 30 के अंदर अगर मैं 23 प्लस कर देता हूँ तो यह 53 हो जाएगा तो ऐसे यहाँ पर मुझे यह नजर पड़ा कि यह मेरे वो प्राइम नंबर से जिनका सम में 53 बना सकता हूँ 13, 17 और 23 तो 13 प्लस 17 13 और 17 हो गया है 30 30 में 23 प्लस कर दिया तो 53 हो गया तीनों यह प्राइम नंबर से तीनों और और है 61 देखिए 61 के लिए मैं यहाँ पर मुझे 41 दिखाई दिया यह देखिए प्राइम नंबर में तो 41 को अगर मैं ले ले लेता हूँ एक बड़ा सा नंबर अब इसके बाद मुझे 20 की जरूत पड़ेगी यानि मुझे 41 तो मिल गया है और 20 की जरूत पड़ेगी और 21 को मैं ऐसे ब्रेक करूँगा जो दोनों नंबर्स प्राइम नंबर हो तो मैं ऐसा कर सकता हूँ क्योंकि यहाँ पर 7 एक प्राइम नंबर है और 13 एक प्राइम नंबर है 7 और 13 का जो सम होता वो 20 हो जाएगा और 20 में 41 प्लस करूँगा तो यह 61 हो जाएगा तो इस तरह आप प्राइम नंबर्स को लिख लोगे तो यहाँ से आपको आडिया मिलता रहेगा यही करेंगे यहाँ पर 7 और 13 तो हो गया है 20 और 20 में यह प्राइम नंबर मैंने 41 एड़ कर दिया तो यह 61 के बराबर हो जाएगा इस तरह से आपको कोशन करना है लास्ट पार था कोशन खतम नेक्स कोशन के लिए मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए गुडबाई